कहानी की शुरुआत होती है डे 71 को दिखाते हुए, जहाँ पे हम देखते हैं Goburou और बाकी लोगों को, जो कि अब इंसानों के ऊपर हमला करने के लिए जा चुके होते हैं, क्योंकि वो एक जगह कैंप कर रही है और ये बात वो फीमेल एल्फ ने इसे बताई होती है। उसने इसे कहा होता है कि ह्यूमंस जल्दी इनके ऊपर हमला करने वाले हैं और इसे अब Goburou की मदद चाहिए और Goburou इस चीज के लिए मान जाता है और मर्सनरी कंपनी की तरह ये लोग यहाँ पे अपने पहले मिशन के लिए निकल जाते हैं। साथ ही साथ Goburou ने अपने प्रतिरूप को इंसानों के ऊपर नजर रखने के लिए कहा होता है। उसी के साथ जब ये लोग वहाँ पे पहुंचते हैं तो उन्हें एक बैरियर मिलता है, पर Goburou आसानी से इसे तोड़ सकता है। तो ये सभी को इस पूरी जगह को घेरने के लिए कहता है और सब लोग ऐसे ही करते हैं। Goburou फिर अपने हाथ की मदद से यहाँ पे एक तीर बना लेता है और उसे इसके ऊपर फायर कर देता है, जिस वजह से ये जो बैरियर है ये यहाँ पे टूट जाता है। और तभी अर्थ ही अपने पावर्स की मदद से यहाँ पे एक पत्थर की दीवार खड़ी कर देती है ताकि इंसान वहां से भाग ना पाए और ना ही इन्हें देख पाए कि ये लोग कहाँ से हमला कर रहे हैं। पर फिर भी इंसान हार नहीं मानते। तभी Goburou यहाँ पे अपने स्केलेटन की आर्मी बुला लेता है और इनके ऊपर हमला कर देता है। और यहाँ पे कुछ लड़कियां होती है जो काफी ताकतवर होती है, जिस वजह से वो स्केलेटन्स को आसानी से मार पा रही होती है। Goburou इन्हें देख के काफी ज्यादा खुश होता है और उनकी तारीफ भी करता है। तभी Goburou यहाँ पे अपनी एक और बड़ी आर्मी बुला लेता है ताकि वो इन सबको पकड़ सके। पर वो लड़की Goburou को देख देती है और उसे समझ में आ जाता है ये सबका लीडर है, जिस वजह से वो सभी को उसके ऊपर हमला करने के लिए कहती है। Goburou इसकी लीडरशिप से काफी ज्यादा इंप्रेस होता है, पर जैसी ये लड़की इसके ऊपर हमला करती है Goburou सिर्फ एक ही हमले से इसे यहाँ नीचे गिरा देता है और ये लड़की बिल्कुल भी नहीं चल पा रही होती है। तो Goburou इसे कहता है कि तुम काफी ज्यादा बहादुर हो, मैं तुम्हें जीने दूंगा अगर तुम मेरी आर्मी में शामिल हो जाओ, उसके बाद हम काफी कुछ करेंगे। पर ये लड़की इस चीज के लिए मानती नहीं है। वो कहती है कि जब तुम मेरे को हरा दोगे, जब तुम जो चाहे वो मेरे साथ कर सकते हो, वरना मैं तुम्हें मार दूंगी। तो ये इसे कहता है अगर ऐसी बात है तो फिर ठीक है, अपनी पूरी ताकत से मेरे ऊपर हमला करो। वहीं पे हम देखते हैं गोबुमी को, जो कि अपने चार्म मैजिक का यूज करके सबको यहाँ पे कंट्रोल करने लग जाते हैं। तभी हम देखते हैं उस लड़की को, जो कि एक मैजिशियन की मदद से Goburou के ऊपर अपना सबसे बड़ा हमला करने के लिए जा रही होती है। पर ये ताकत काफी ज्यादा होती है जिसे ये लड़की हैंडल नहीं कर पा रही होती है। पर उसने फैसला कर लिया होता है कि वो अपने साथ Goburou को भी ले जाएगी, इसका मतलब वो अपने आप को सेक्रीफाइस करने वाली है ह्यूमैनिटी के लिए। पर Goburou इसे बचाते हुए कहता है कि मुझे माफ करना, मैं इस लड़ाई को जीत चुका हूँ और मेरा कोई सा भी इंटेंशन नहीं है तुम्हें यहाँ पे मारने का। Goburou फिर यहाँ पे थर्ड लेवल की मैजिक शील्ड बना देता है, जिसकी मदद से वो इस लड़की के हमले को रोक देता है। और उसके बाद वो सभी को यहाँ पे रेडी होने के लिए कहता है ताकि वो सब यहाँ पे सबको सामान पैक करके घर जा सके। घर पहुंचने के बाद एल्फ के साथ ये बहुत ही बड़ी पार्टी रखते हैं क्योंकि इन्होंने पहली बार इंसानों को हराया होता है। वही Goburou हमें बताता है कि मैंने यहाँ पे लड़कियों को कुछ दे रखा है और ये एक ऐसी चीज होती है जो लड़कियों को हॉर्नी बना देती है। इसी वजह से ये लड़कियां ज्यादा दिन तक इसके साथ रेजिस्ट नहीं कर सकती और ऐसे ही होता है, यहाँ पे इनकी जो कमांडर है वो ज्यादा दिन तक रेजिस्ट नहीं कर पाती है और Goburou यहाँ पे इसे अपने हिसाब से इंट्रोड्यूस करवाता है, जिसके बाद हमें काफी बड़ी चीखें सुनाई देती है। हमें फिर डे 72 में दिखाया जाता है, जहाँ पे हम उसी कमांडर को देखते हैं जिसे Goburou एक इयरिंग पहना देता है, जिसकी मदद से Goburou ये जान सकता है कि ये झूठ बोल रही है कि नहीं। इसके बाद ये लड़की से सारी इन्फॉर्मेशन देती है कि आखिरकार इंसान किस तरफ से हमला करने वाले हैं और डैडी एल्फ ने इसे कहा था कि जो भी चीजें इसे यहाँ पे उससे पता चले वो सारी बातें ये इसे बता दे और उसके बदले में ये इसे काफी बड़ा इनाम देंगे। Goburou फिर डैडी एल्फ को सारी बातें बता देता है और उसके कहने के अनुसार पता चलता है कि इंसान जो है वो इस जंगल पे तीन और से हमला करने वाले हैं और इस बार वो काफी जल्दी हमला करेंगे। हमें भी डे 73 में दिखाया जाता है, जहाँ पे इंफॉर्मेशन के अनुसार ये लोग उस जगह पे पहुंच जाते हैं जहाँ पे इस बार इंसान हमला करने वाले हैं और यहाँ पे इंसान की हम एक बड़ी आर्मी को देखते हैं जिसमें टोटल करीब 500 सोल्जर्स होते हैं। यहाँ पे जैसे ही लोग जंगल के अंदर एंटर करते हैं, Goburou यहाँ पे अपने साथियों से कह के इन्हें एक जगह घेर लेता है और उसके बाद इनके ऊपर पत्थर से बरसात करने लग जाता है, जिस वजह से इनकी आधी आर्मी तो यहीं पे मारी जाती है। उसके बाद Goburou में यहाँ पे अपनी कमांड के अनुसार सभी को यहाँ पे एरो से हमला करने के लिए कहती है और उसके बाद भी यहाँ पे काफी सारे सोल्जर्स मारे जाते हैं। पर इंसान का कमांडर काफी ज्यादा चालाक था, वो यहाँ पे अपने चारों ओर शील्ड बना लेता पत्थरों की मदद से। उसके बाद यहाँ पे गोबुकिची अपने साथियों को लेकर इनके ऊपर हमला कर देता है। ये इंसान इनसे लड़ने की कोशिश करते हैं पर कोई भी यहाँ पे इसके सामने नहीं टिक पाता, क्योंकि गॉब्लिन काफी बहादुर होते हैं और उन्हें काफी समय से ट्रेनिंग मिल रखी होती है। वही गोबोकिची इन सबको कमांड दे रहा होता है। आखिर में गोबोकिची की लड़ाई इनके लीडर से होती है जो सचमुच काफी ताकतवर होता है और इन दोनों के बीच में यहाँ पे लड़ाई शुरू हो जाती है। शुरू में तो ये लड़का यहाँ पे गोबोकिची के ऊपर भारी पड़ रहा होता है पर गोबोकिची से काफी ताकतवर होता है, इसी वजह से वो इस लड़के को हरा देता है और उसके बाद Goburou और गोबोकिची इस चीज का जश्न मनाते हैं पर कुछ सोल्जर्स को छोड़ के ये सभी इंसानों को यहाँ पे खा जाते हैं। तभी यहाँ पे गोबमी आ जाती है जो कि इसे कहती है कि मैं तुम्हारा बच्चा अपने पेट में लेना चाहती हूँ। ये सीधा इसे बात करती है, जिस वजह से Goburou को ये काफी पसंद आता है। हमें फिर डे 74 में दिखाया जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं कुछ सोल्जर्स को जो कि यहाँ पे कंप्लेंट कर रहे होते हैं कि आखिरकार ये लोग इस जगह से कब बाहर निकलेंगे, इनका खाना कितना ज्यादा बकवास है। पर जो रेड वॉल वाला लड़का होता है वो इन्हें कहता है कि कम से कम हमें खाने को तो मिल रहा है और सोने को तो मिल रहा है, ये जगह काफी अच्छी है। पर ये लोग इसे कहते हैं कि वो एक कॉमनर है और उसे ये नहीं पता कि आखिरकार नॉबल्स कैसे रहते हैं, तो ये जगह उसके लिए हेवन से तो कम बिल्कुल भी नहीं है। Goburou फिर इस लड़के को अपने सामने ले आते हैं और ये लड़का Goburou को अपनी सारी बातें बता देता है कि आखिरकार वो कौन है और आखिरकार ये लोग एल्फ के यहाँ पे क्यों आए हैं। दरअसल यहाँ पे किंगडम की जो प्रिंसेस है उसे एक अजीब सी डिजीज हो गई है और ये कहा जाता है कि एल्फ के पास ऐसा एक लिक्विड है जिसे पीने के बाद वो प्रिंसेस हील हो सकती है। इसी वजह से पूरा किंगडम इनके पीछे पड़ा हुआ है ताकि वो इस लिक्विड को हासिल करके प्रिंसेस को दे सके। तो Goburou सोचता है कि सचमुच इंसान कितना ज्यादा घटिया होते हैं, वो अपने मतलब के लिए कुछ भी कर सकते हैं। हम फिर देखते हैं अर्थी जब खान की यहाँ खुदाई कर रही होती है तो वो यहाँ पे अचानक से उसके अंदर से गर्म पानी निकलने लग जाता है। इनमें से किसी को कुछ समझ नहीं आता कि आखिरकार ये क्या है।
तो ये लोग अर्थी से पूछता है क्या उसे पता है ये चीज क्या है, पर अर्थी कहती कि मुझे नहीं पता ये क्या है। तभी यहाँ पे Goburou आ जाता है जो कि इन सभी को बताता है कि ये हॉट स्प्रिंग है जिसके अंदर से गर्म पानी निकलता है, जिसकी मदद से तुम अपने शरीर की थकावट को और जितनी भी तुम्हारी चोट वोट लगी है उन सबको हील कर सकते हो। ये एक नेचुरल हीलिंग का काम करता है और यहाँ पे तुम्हारी थकान भी कम हो जाएगी। इसके बाद सभी लोग यहाँ पे बात लेते हैं और काफी ज्यादा इंजॉय करते हैं। वही Goburou सोच रहा होता है कि मुझे लगा नहीं था कि आरती मेरे इतना ज्यादा काम की होगी, सचमुच ये काफी मजेदार है। हमें फिर डे 75 में दिखाया जाता है जहाँ Goburou हमें बताता है कि मैंने प्रिजनर्स के साथ यहाँ पे एक नई ट्रेनिंग शुरू कर दी है, जहाँ पे वो हमारे सोल्जर्स के साथ लड़ते हुए यहाँ पे अपनी स्किल सिखाएंगे और साथ ही साथ उन्हें ये भी बताएंगे कि आखिरकार इंसान कैसे लड़ते हैं, ताकि अगली बार हम जब उनसे लड़े तो हम उनके हमले को भाप सके। यहाँ पे धामी और स्पेल्सेस तो काफी ताकतवर लग रहे हैं, पर और कीची और ब्लड साथों की जो आर्मी है वो अब तक पूरी तरह तैयार नहीं हुई है क्योंकि उनके पास दिमाग नहीं है। वहीं पे जो इंसान है वो ये सोच रहे होते हैं कि आखिरकार ये मॉन्स्टर यहाँ पे ट्रेनिंग क्यों कर रहे हैं। तभी यहाँ पे वो लड़का आ जाता है जो कि इसे कहता है कि मैं यहाँ पे छोटे मोटे जानवर से लड़ते हुए थक गया हूँ, मुझे तुमसे लड़ना है। Goburou इस चीज के लिए मान जाता है, पर उससे पहले वो इसके ऊपर एक स्पेल कास्ट कर देता है। ये उससे पूछता है ये क्या है। Goburou इसे बताता है ये शील्ड की तरह काम करता है, अगर तुमने ये नहीं पहना तो तुम मेरे हमले को नहीं सह पाओगे। उसके बाद Goburou अपनी पूरी ताकत का यूज करके इसके ऊपर हमला कर देता है और इन दोनों के बीच में सिर्फ लड़ाई एक दो सेकंड तक ही चलती है, क्योंकि Goburou के सिर्फ एक दो हमले से ये लड़का यहाँ पे हार जाता है और Goburou के सामने नहीं टिक पाता। यहाँ पे ये लड़का बेहोश हो जाता है तो Goburou यहाँ पे इसे हील करने लग जाता है। उतने में यहाँ पे ओगर कीचे आ जाता है जो कि इसे कहता है कि मुझे भी इस लड़के से लड़ना है। तो Goburou कहता है कि ठीक है तुम इससे लड़ सकते हो। उसके बाद यहाँ पे ओकेची और उस लड़के के बीच में लड़ाई शुरू हो जाती है और ये दोनों कांटे की एक दूसरे को टक्कर दे रहे होते हैं, पर ये लड़का हार जाता है। ये लड़का फिर कुछ समय बाद इसे बताता है दरअसल मैं एक ऐसे रीजन से आता हूँ जहाँ पे डेमी ह्यूमंस और ह्यूमंस एक साथ रहते हैं, इसी वजह से उन नॉबल्स को छोड़कर मैं तुमसे काफी अच्छे से बात कर पा रहा हूँ और सचमुच मानना पड़ेगा इस जगह को तुमने काफी अच्छा जगह बनाया है। यहाँ पे इंसान और डेमी ह्यूमन एक साथ रह रहे हैं और यहाँ पे किसी के ऊपर भेदभाव नहीं किया जाता। ये देख के मुझे काफी खुशी हुई। इसी वजह से मैं अब किंगडम को सर्व नहीं करना चाहता, मैं अब तुम्हारे लिए काम करना चाहता हूँ। और इसकी ये बात सुन के Goburou इसके जो गले का पट्टा है उसे हटा देता है। इसका मतलब अब ये इनके आर्मी का ऑफिशियल मेंबर बन चुका है। Goburou फिर कुछ समय के बाद रेड हेयर वाली लड़की को इसे इंट्रोड्यूस करवाता है और इसे बताता है कि आज से ये तुम्हारा मास्टर है, ये तुम्हें यहाँ पे स्वॉर्डमैनशिप सिखाएगा और इसकी स्वॉर्डमैनशिप काफी ज्यादा बढ़िया है। तुम्हें यहाँ पे इससे ह्यूमन स्किल सीखनी पड़ेगी ताकि तुम हमारे लिए काम आ सको। हमें फिर डे 77 में दिखाया जाता है जहाँ पे जो इंसान Goburou के बिल्कुल काम के नहीं होते या फिर बिल्कुल भी इंप्रूव नहीं कर रहे होते हैं, वो यहाँ पे इन्हें एल्फ को देने का फैसला करता है और साथ ही साथ इनसे ये भी पूछता है कि आखिरकार वो कौन सी मेडिसिन है जिसके पीछे इंसान पड़े हुए हैं। ये इसे बताता है कि जब ये इसकी बेटी को बचा के लाया था तो उस मेडिसिन को उसने Goburou को दे दिया था। यहाँ Goburou को पता चलता है इस मेडिसिन के यूज करके ये किसी भी बीमारी को ठीक कर सकता है, चाहे वो कितनी घातक क्यों ना हो। Goburou फिर इनसे पूछता है कि आखिर इतनी बेशकीमती चीज आखिरकार इन्होंने इसे क्यों दी। ये इसे बताते कि इनकी लॉस के हिसाब से ह्यूमन के साथ इस चीज को शेयर नहीं कर सकते, पर उसके अलावा ये अपनी प्रजाति के लोगों को ये सारी चीजें दे सकते हैं। Goburou फिर उस मेडिसिन को यहाँ पे पी लेता है जिसकी वजह से इसके पास एक और नई स्किल आ जाती है जिसका नाम होता है ब्लड पैनिका।
Goburou को समझ नहीं आता कि ब्लड ऑफ पैनिका है क्या और आखिरकार ये किस चीज में यूज होता है। इसको समझने के लिए ये अपनी थोड़ी उंगली काट लेता है और उसका जो ब्लड है वो इंसानों को पिला देता है, जिसकी वजह से जो इंसान जिसने इस ब्लड को पिया होता है वो यहाँ पे पूरी तरह रिकवर कर जाता है और ये इसके थोड़े से ब्लड से हुआ होता है। ये सोचता है ये चीज काफी ज्यादा डरावनी है, मेरे थोड़े से ब्लड से ये पूरी तरह रिकवर कर गया, अगर मान लो इसकी पूरी बॉटल कोई पी जाए तो आखिरकार क्या होगा। इसके बाद ये समझ आता है कि इसके अंदर पूरी पोटेंशियल है पूरी तरह ग्रोथ करने में, ये इस दुनिया का गॉड भी बन सकता है। एपिसोड की शुरुआत में हमें डे 81 को दिखाया जाता है, जहां पे हमें इंसानों की एक आर्मी को देखते हैं जो कि कैंप लगा के बैठे हुए होते हैं। यही Goburou हमें बताता है कि इंसानों के साथ पहली लड़ाई के बाद मैंने अपने स्पीयर को यूज करने में महारत हासिल कर ली है और हम ऐसे ही देखते हैं वो 100 मीटर की रेडियस में जो भी होता है उन सभी को यहाँ पे मार गिराता है और उसके बाद यहाँ पे जितने भी लोग होते हैं वो सब इंसानों के ऊपर हमला कर देते हैं और पल भर में वो यहाँ पे सभी को मार गिराते हैं और Goburou सभी को यहाँ पे खा जाता है। हमें फिर डे 82 में दिखाया जाता है जहाँ Goburou कुछ इंसानी लड़कियों को लेकर एल्फ के राजा के पास आ जाता है क्योंकि उसे उससे कुछ बात करनी होती है। यहाँ पे एल्फ के राजा उसके लिए कुछ शराब लाते हैं। यहाँ पे फिर वो उसे अपने प्लान बताते हैं कि इंसान और एल्फ काफी समय से लड़ रहे हैं पर इसमें कुछ भी चीज नहीं निकल रही है, इसी वजह से हम चाहते हैं कि इस बैटल को हम इसी के साथ खत्म कर दें। आखिरी बैटल में हम अपने बेस्ट यूनिट को उतारेंगे ताकि हम उसे मैसेज दे सके कि ये बैटल हम खत्म करना चाहते हैं। तो ये कहता अगर आपकी यही इच्छा है तो ठीक है, मैं ये करने के लिए तैयार हूँ। और इसके बाद सुन के ये लोग विलेज की ओर बढ़ने लग जाते हैं, पर तभी वो सोल्जर इसे बताती है कि Goburou मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ, मुझे पता ये थोड़ा सा वियर्ड है पर मैं यहाँ पे किंगडम के सोल्जर की तरह अपने यहाँ पे ड्यूटी पूरा करना चाहती हूँ, क्या तुम प्रिंसेस को वो एंटीडोट दे सकते हो जिससे वो ठीक हो जाए। यहाँ पे Goburou इस चीज के बारे में सोचने लग जाता है। दरअसल यहाँ पे काफी सारे गॉड्स है जो कि इंसानों को ब्लेसिंग देते हैं क्योंकि वो इंसान उन्हें फॉलो करते हैं। वही Goburou को एक डेमी गॉड ने ब्लेसिंग दी है, जिस वजह से अगर वो इन गॉड्स के फॉलोअर्स की मदद करता है तो उन गॉड्स को पता चल जाएगा। पर फिर भी Goburou इसे कहता है कि मैं इसके बारे में सोचूंगा, जिसके लिए ये लड़की इसका शुक्रिया करती है। हमें फिर डे 83 में दिखाया जाता है जहाँ पे Goburou को करीब 2000 सोल्जर्स की आर्मी वाले कैंप के बारे में पता चला होता है और वो एल्फ को लेकर इनके ऊपर हमला करने के लिए आ चुका होता है। ये किसी भी हाल में इन्हें पकड़ के इन्हें मारना चाहते हैं। साथ ही साथ Goburou को इनके बारे में और भी काफी इन्फॉर्मेशन इकट्ठा हुई होती है अपने डुप्लीकेट के द्वारा। यहाँ पे वो हीरोज के बारे में बात कर रहे होते हैं और इस बारे में यहाँ पे स्टील भी इन्हें बता देता है कि वो 8 ब्रेव्स है जो कि हीरोज की ताकत पोजेस करते हैं और उनकी ताकत एक आर्मी के बराबर होती है। वो इतने ताकतवर होते हैं कि उनका मुकाबला कोई नहीं कर सकता इस दुनिया में। इसी के साथ चीजें बद से बदतर होने वाली है, पर Goburou कहता है कि घबराओ मत, मुझे तो बस उन्हें टेस्ट करना है, वो कितने स्वादिष्ट लगेंगे मुझे और उनसे मुझे क्या एबिलिटीज मिलेगी। फिर हम देखते हैं Goburou यहाँ पे अपने नेक्रोमेंसिस की पावर्स का यूज करके एक आर्मी को खड़ी कर देता है। तभी गोबी में इसे कहती है कि सन जल्दी ही निकलने वाला है, क्या अभी हमला करना ठीक होगा क्या? ये इसे बताता है कि घबराओ मत, मैंने इस चीज के लिए अपने सोल्जर्स को मॉडिफाई कर दिया है, तो तुम्हें घबराने की कोई जरूरत नहीं है। इसी के साथ हम देखते हैं ये स्केलेटन्स इन सोल्जर्स के ऊपर हमला कर देते हैं और इनसे लड़ने लग जाते हैं। और इन सोल्जर्स को पता होता है कि जैसे ही सूरज निकलेगा ये स्केलेटन यहाँ पे मारे जाएंगे और ऐसे ही होता है, जैसे ही यहाँ पे सूरज निकलता है ये स्केलेटन यहाँ पे मरने लग जाते हैं, यानी कि गायब होने लग जाते हैं। पर तभी लोग देखते हैं कि उनके ऊपर ब्लड की एक लेयर चढ़ जाती है, जिस वजह से उन्हें यहाँ पे कुछ भी नहीं हो रहा होता और वो इन सोल्जर से लड़ना शुरू कर देते हैं, जिस वजह से इंसानों के ऊपर ये भारी पड़ जाते हैं और इंसान कुछ भी नहीं कर पा रहे होते हैं। तभी यहाँ पे Goburou आ जाता है जो कि सिर्फ एक ही हमले से यहाँ पे सभी को मार गिराता है और उसी के साथ वो अपने काफी बड़ा हमला इनके ऊपर करने जा रहा होता है। वो उसकी तैयारी कर चुका होता है और जैसे ही वो हमला करता है ये सभी इंसान यहाँ पे मारे जाते हैं, जिसके बाद ये एक बड़े से ताकतवर मॉन्स्टर का मीट यहाँ पे खाने लग जाता है। पर तभी यहाँ पे एक लड़का आ जाता है जो कि इसे कहता है, मुझे माफ करना, अगर तुम्हारे पास कुछ समय बचा हो तो मैं तुम्हारा अगला ओपोनेंट हूँ। Goburou शुरू में तो उसे ध्यान से देख नहीं पाता, जब वो उसे देखता है तो उसे पता चलता है कि इसका नाम फिल्पो है और ये ब्रेव हीरोज में से एक है जो कि अब इससे लड़ने आ चुका है। ये इसे कहता है कि तुमने बिल्कुल सही कहा, यही मेरा असली नाम है, पर तुम्हें पता है क्या, जब भी कोई दुश्मन मुझे इस नाम से पुकारता है मुझे काफी ज्यादा गुस्सा आता है। तुम्हें पता भी है तुम्हारी वजह से मेरे हॉलीडेज बेकार हो गए हैं, तुम और कुछ समय नहीं रुक सकते थे क्या? यहाँ पे Goburou सोचता है कि बच्चे जैसा बिहेव कर रहा है, पर ये सचमुच काफी ताकतवर है, मुझे इससे सावधानी से लड़ना पड़ेगा। ये बैटल को भी लेकर काफी ज्यादा एक्सपीरियंस्ड है। तभी यहाँ पे फिल्फो इसे कहता है कि बाय the way तुम्हें भी यहाँ पे गॉड की ब्लेसिंग मिल रखी है ना, क्या तुम मुझे बता सकते हो कि आखिरकार किस गॉड ने तुम्हें ब्लेसिंग दी है? ये इसे कहता है कि आखिरकार मैं तुम्हें क्यों बताऊं। तो ये इसे कहता है कि इन बग्स को तुम देख सकते हो, इन्हें मैंने गॉड की ब्लेसिंग और नेक्रोमेंसर एंड ईरियो को यूज करके बनाया है। जिसके बाद हम देखते हैं ये उन बग्स को यहाँ पे अपने सोल्जर्स के ऊपर फेंक देता है, जिस वजह से वो सोल्जर्स यहाँ पे खड़े होने लग जाते हैं जैसे कि ज़ॉम्बीज। पर ये इसे कहता है कि ये ज़ॉम्बीज नहीं है, ये मेरे बग्स है जो कि पैरासाइट है, जिन्हें मैं जैसे चाहे वैसे यूज कर सकता हूँ और एक ही साथ मैं सौ एलाइज को कंट्रोल कर सकता हूँ और तुम मेरे सामने कुछ नहीं हो। उसके बाद हम देखते हैं ये इनका अवतार चेंज कर देता है, जिसके बाद वो यहाँ पे कीड़े बन जाते हैं और Goburou से लड़ने लग जाते हैं। पर Goburou इन सभी के ऊपर भारी पड़ जाता है, कोई भी इससे नहीं जीत पा रहा होता। तो ये कहता है कि लगता है मुझे अपने प्यादे को अब निकालना ही पड़ेगा। और हम देखते हैं अचानक से एक बड़ा सा मॉन्स्टर Goburou के पीछे हमला कर देता है और वो Goburou को पकड़ लेता है और ये कहता है कि देखा, ये मेरा सबसे ताकतवर पेट है जिसके सामने कोई भी नहीं टिक सकता। अच्छा हुआ इसने आंसर दे दिया, वरना कभी कभी तो ये मेरी बातें भी नहीं सुनता। ये अब तुम्हारे ऑर्गन को पैरालाइज कर देगा, जिस वजह से तुम धीरे धीरे यहाँ पे मारे जाओगे। पर मैं हैरान हूँ कि आखिरकार तुम अब तक जिंदा कैसे हो, तुम सचमुच काफी ज्यादा अमेजिंग हो। उसके बाद ये अपने पेट को कहता है कि अब तुम वापस जा सकते हो, अब तुम्हारा कोई काम नहीं है। और इसके जाते ही जैसे ही ये Goburou को देखता है, वो देखता है वो यहाँ पे गायब हो चुका है। तभी Goburou इसके पीछे हमला कर देता है। ये किसी तरह इसके हमले को डॉज कर देता है और इससे पूछता है कि आखिरकार ऐसा कैसे हो सकता है, आखिरकार तुमने उस हमले को सरवाइव कैसे किया। Goburou इसे कहता है कि जैसे कि मैं तुम्हें इतनी आसानी से बता दूंगा। तो फिल्पो इसे कहता है कि अब मैं समझा, तुमने अपनी जगह अपने एक नकली क्लोन का यूज किया, जिस वजह से तुम यहाँ पे बच गए। मेरा पेट अब काफी ज्यादा दूर जा चुका है तो मैं उसे बुला भी नहीं सकता।
लगता है मैं कुछ कर नहीं सकता, मुझे उसका यूज करना ही पड़ेगा। और हम देखते हैं ये एक और पैरासाइट का यूज कर लेता है और उसे बताता है कि वो सेवेंथ रैंक पे हीरोज के नाम पर और उसके सामने कोई नहीं टिक सकता। तभी यहाँ पे Goburou इसकी सर के ऊपर हमला कर देता है, जिससे ये गुस्सा हो जाता है और उस पैरासाइट को अपने अंदर ले लेता है, जिसके बाद इसके अंदर से टेंटिकल्स निकल आते हैं। ये इसे फिर कहता है कि तुम्हें पता है जब तुम्हारा विरोधी सामने बात कर रहा हो तो तुम्हें अचानक से उसके ऊपर हमला नहीं करना चाहिए। उसके बाद ये अपने आप को पूरी तरह कीड़े में इवॉल्व कर लेता है और Goburou के ऊपर हमला करने लग जाता है, पर Goburou अपने वेपन की मदद से इसके टेंटिकल्स को काट देता है और एक और नई ताकत का यूज करके इसके ऊपर हमला कर देता है। पर ये इसे कहता है कि तुम मेरा मुकाबला नहीं कर सकते, तुम मुझसे इतनी देर से लड़ रहे हो पर अब तक तुमने एपिक अवेकनिंग का यूज नहीं किया है। ये इसे कहता है कि एपिक अवेकनिंग ये क्या होता है, इसके बारे में मैंने पहले कभी नहीं सुना। तो ये इसे कहता है कि मैं अब तुम्हें इस बारे में नहीं बताने वाला, ये एक तरह का रिवेंज है क्योंकि तुम मुझे काफी देर से इग्नोर कर रही हो। तो ये इसे कहता है अगर ऐसी बात है तो मैं फोर्सफुली तुम्हारे मुंह से वो उगलवा दूंगा। उसके बाद ये अपने यहाँ पे बीटल शील्ड को एक्टिवेट कर लेता है जो कि इसकी बॉडी में चढ़ जाता है और यहाँ पे हवा में उड़ते हुए वो इसके ऊपर हमला कर देता है और इन दोनों के बीच में मुकाबला शुरू हो जाता है। शुरू में तो ये लड़का इससे काफी देर तक लड़ता है पर यहाँ पे ये इसे नहीं जीत पाता। Goburou यहाँ पे इसे काफी आसानी से हरा देता है और इसे कहता है कि अब तुम्हारा अंत आ चुका है। पर तभी फिलिफिलो अपने शरीर को उस चीज से अलग कर लेता है और बाहर निकल जाता है। यहाँ पे ये इसे पकड़ने की कोशिश करता है पर वो चीज यहाँ पे इसके सामने आ जाती है, जिस वजह से Goburou उसे पकड़ नहीं पाता और फिलिफिलो यहाँ पे सक्सेसफुली भागने में कामयाब होता है। इस चीज से Goburou थोड़ा गुस्सा तो होता है पर वो वचन ले लेता है कि एक ना एक दिन वो फिलिफिलो को खा जाएगा। तभी यहाँ पे गोबी में आ जाती है जो कि इसे पूछते तुम ठीक तो हो ना। ये इसे कहता है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। उसके बाद ये इसे पूछता है कि बाकी लोग कैसा कर रहे हैं। ये इसे बताते हैं कि सब लोग बढ़िया कर रहे हैं। दरअसल Goburou ने अपने एक भैरवपिया को बैटल शुरू होने से पहले इंसानों के राजा के पास भेज दिया होता है जो कि एक नया राजा बनेगा। वहीं पे हमें राजा के यहाँ दिखाया जाता है जो कि प्लान करा होता है कि आखिरकार वो फॉरेस्ट को कैसे कब्जा करेगा। पर तभी यहाँ पे Goburou का भैरोपिया आ जाता है जो कि इसे अपने ब्लड से बनी हुई यहाँ पे मेडिसिन दे देता है और इसे बताता है कि ये लोग इससे लड़ना नहीं चाहते, अगर ये शांति से वापस लौट जाए तो यहाँ पे किसी की भी मौत नहीं होगी, वरना अंजाम काफी बुरा हो सकता है। ये राजा इसकी बात समझ जाता है और अपने सारे साथियों को बताता है कि इन्हें एल्फ मेडिसिन मिल चुकी है, अब ये लोग वापस जा सकते हैं। वहीं पे हमें आरती को दिखाया जाता है जिसे Goburou ने एक पूरे पहाड़ को तोड़ने के लिए कहा होता है और वो ऐसी करती है। वो चंद मिनटों में एक पूरे पहाड़ को तबाह कर देती है और वो सिर्फ इसलिए ताकि वो यहाँ पे एक वॉल बना सके और उन लोगों की मदद कर सके जो कि यहाँ पे इंजर्ड हो चुके बैटल के दौरान। यहाँ पे काफी सारे लोगों को चोट आई होती है और काफी सारे लोग यहाँ पे कैप्चर भी हो चुके होते हैं इनके द्वारा। अब वो लोग इनकी गुलामी करेंगे। वहीं पे हमें कुछ इंसानी सोल्जर्स को दिखाया जाता है जो कि मेन फोर्स से अलग हो चुके होते हैं और वो जंगल में भटक चुके होते हैं। तभी इनके सामने Goburou आ जाता है। इसे देख के इन्हें लगता है कि इनका मरना पक्का है, पर Goburou ने बताता है कि इनके बीच में और इंसानों के बीच में अब लड़ाई खत्म हो चुकी है तो इन्हें कुछ भी नहीं करेगा। हमें फिर पता चलता है कि इन्हीं के साथ यहाँ पे काफी सारे लोग मारे जा चुके हैं, जिसके लिए ये लोग यहाँ पे उनके शरीर को आग लगा देते हैं ताकि उनको शांति मिल जाए और वो लोग यहाँ पे ज़ॉम्बी बन के ना घूमे। यहाँ पे ये सब काफी ज्यादा दुखी होते हैं पर Goburou बिल्कुल भी दुखी नहीं होता।
क्योंकि उसे पता होता है कि वो इन सब का लीडर है और इन सभी के लिए इसे यहाँ पे किसी भी हाल में जीना पड़ेगा, क्योंकि इन्हें भी इसे सरवाइव करवाना है। और यहाँ से जो कहानी वो भी कंटिन्यू जाती है। मुझे पता है मैं काफी समय के बाद वीडियो डाल रहा हूँ, पर जैसे कि आपको पता ही है गाइस कि मेरे घर में पानी नहीं आ रहा, इस वजह से मुझे पानी ढोना पड़ रहा है और हम अगले महीने शिफ्ट करने का देख रहे हैं, इस महीने तो नहीं हो पा रहा है। तो यही चीज है भाई, इसी वजह से मैं वीडियोस नहीं डाल पा रहा हूँ और मेरा चैनल डेड होते जा रहा है। पर चिंता मत करिए, मैं यार एक दो दिन छोड़ के वीडियो डालने की पूरी कोशिश करूंगा और ना आए तो प्लीज मुझे माफ कर दीजिएगा। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ वीडियो बनाने की, पर यार घर की मजबूरी क्या करे। बस जाते हुए सिर्फ इतना ही कहूंगा, thanks for watching, next video मिलता है, होपफुली आप सब बढ़िया होंगे।